अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मुस्तफ़ा अली रंधावा और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं randhawapets। तो दोस्तों आज देखें माशाअल्लाह जनाब विंटर चला गया और समर की आमद आमद है, यानी कि सर्दी चली गई, गर्मियों की आमद आमद है। माशाअल्लाह आज 12/3/2022 बहावलपुर के अंदर इस वक्त दर्जा हरारत जो चल रहा है तकरीबन वो 28 से 30 के करीब है और दिन के टाइम इतना हो जाता है, रात को तकरीबन 20 से भी कम हो जाता है। लेकिन दोस्तों ये समझ लें कि विंटर चला गया है और समर की आमद आमद है। माशाल्लाह से जनाब बहार आई हुई है। मेरा गार्डन देख लें कितना प्यारा हो रहा है और फूल वगैरह भी खिल रहे हैं, सारा कुछ। तो दोस्तों आज की वीडियो जो है ना, एक सॉरी एक दोस्त हमज़ा नाम का, मेरे ख्याल हमज़ा हमज़ा भाई ने कमेंट किया था कि भाई आप अपने शेड के बाहर जो आपने ग्रीनरी बनाई हुई है ये कैसे बनाई है और इसकी केयर कैसे करते हैं, इसके बारे में भी एक तफसील से वीडियोस बना दीजिएगा। तो मैं इंशाल्लाह जनाब हमज़ा भाई आपका कमेंट मैंने रीड कर लिया है। तो आपको पता है गवर्नमेंट सर्वेंट होने के नाते मैं थोड़ा सा बिज़ी रहता हूँ, तो ज़रूर इंशाल्लाह जनाब इंशाल्लाह कोशिश करूँगा नेक्स्ट वीडियो ही इसके ऊपर बना दूँ कि बर्ड्स की ग्रीनरी, ग्रीनरी और बर्ड्स दोनों एक दूसरे के लिए लाज़िम मलजूम है। देखें मेरे पास ग्रीनरी कैसी है माशाल्लाह से, ये सारा कुछ मैंने खुद ही सेट किया हुआ है। तो जहाँ थोड़ा सा ग्रास नहीं होता या जैसे देखें ना जैसे बाड़ लगाई हुई है, ये इंसानों के लिए लगाई हुई है दोस्तों, क्योंकि मेरे भाई वगैरह आते हैं तो वह यहाँ पाँव रख देते हैं। यहाँ पर उन्होंने दबाव दिया था जिसकी वजह से ग्रास नहीं हो रहा था, तो मैंने यहाँ एक बाड़ लगा दी ताकि यहाँ कोई पाँव ना रख सके। ठीक हो गया। तो दोस्तों आज का टॉपिक जो है ना, ये मैं आपको थोड़ा सा अपना ओन एक्सपीरियंस बताने लगा था कि गर्मियों का जैसे स्टार्ट होता है ना, तो आपने एकदम से अपने जो है ना शॉपर वगैरह और जो भी आपने चिक्कें वगैरह लगाई हुई हैं, जिस तरह भी आपने अपने केजेस को या अपने शेड को कवर कर रखा था, तो आपने एकदम से सारा कुछ नहीं हटा लेना, इससे आपके बर्ड्स को नुकसान भी हो सकता है। दोस्तों आपने आहिस्ता आहिस्ता हटाना है। अब ये देख लें मेरे सामने ये भी लगी हुई है चिक, ये भी लगी हुई है, ये मैंने बनाई कैसी थी, ये भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, आपने देखना चाहते हैं तो देख लीजिएगा मेरे चैनल में जाकर। दोस्तों ये मैं सुबह सुबह उठा देता हूँ ऊपर और रात को 10, 11, 12 बजे तकरीबन मैं इसको गिरा देता हूँ नीचे, क्योंकि अभी भी रात को नमी होती है हवा के अंदर और क्योंकि अंदर ब्रीड आई हुई है तो मैं नहीं चाहता कि मेरा कोई नुकसान हो सके। ठीक हो गया। ये जो है ना दरवाजे वाली साइड पे, ये मैं बिल्कुल ऊपर रखता हूँ। पहले 2-3 दिन मैंने ऊपर रखा है, तकरीबन आज मैं इसे खोल लूँगा। ठीक है, ये लगा रहेगा। और परली साइड पे वो जहाँ से आपको ये गेट से भी परली साइड पे जाली लग रही थी, साइड से इस तरफ से जाली लगी हुई थी, वहाँ पर मैंने दोस्तों कारपेट भी लगा रखी थी और कारपेट के बाद ऊपर से मैंने शॉपर लगा रखा था। तो मैंने आज से 4-5 दिन पहले शॉपर हटा दिया, आज मैंने वो कारपेट भी हटा दी। उधर से ठंडी हवा, अच्छी हवा जो है ना क्रॉस मार रही है। ठीक हो गया, क्योंकि अब फील होने लग गया है कि यार जो इंसानों को भी इतनी ज़्यादा, हमें भी ज़्यादा गर्मी फ़ील हो रही है तो हमें फ़ील होने लग गया है कि यार अब बर्ड्स को जो है ना थोड़ी सी गर्मी ज़्यादा फ़ील हो रही होगी। लेकिन दोस्तों, क्योंकि ये परिंदे हैं, इंसानों को ज़्यादा गर्मी फ़ील होती है, परिंदों को ज़्यादा गर्मी फ़ील नहीं होती, क्योंकि ये जो है ना जंगलों में रहने के आदी होते हैं और इनको ऐसा ही माहौल होता है। ठीक हो गया। तो अब जो है ना, इनका मैंने ये हटा दिया उस तरफ़ से भी और ये सामने से ये ऊपर रहता है, रात को ये नीचे गिरा देता हूँ। आपने एकदम से अपना केज या कॉलोनी या शेड जो चीज़ भी है कवर की होती है ना, असल वीडियो बनाने का मकसद और इसका लब्बे लुबाब ये है कि आपने कोई भी शेड, केज या कॉलोनी जो भी चीज़ कवर की हुई है, जिस भी चीज़ से, आपने एकदम से वो नहीं हटा देनी। अगर थोड़ा थोड़ा करके हटानी है, पहले एक साइड से हटा लेना है, फिर इधर से हटा लेना है, फिर इधर से, इस तरह से आपका बर्ड आहिस्ता आहिस्ता नए मौसम के अंदर अपने आप को एडजस्ट करने लग जाएगा। और उसके अलावा दोस्तों रूटीन चेंज हो जाती है, दाना पानी जो है ना दो टाइम चेंज करना पड़ता है। सर्दियों में एक दफ़ा ही डाल दो कोई बात नहीं, चल जाता है, लेकिन गर्मियों के अंदर आपने ख़ास ख्याल रखना है, दाना पानी दो टाइम चेंज करना है। उसके बाद दोस्तों आपने पानी का ख़ास ख्याल रखना है, ठंडा साफ़ पानी ज़रूर मुहैया करना है परिंदों को, क्योंकि गर्मियों के अंदर आपको पता है इंसान खुद प्यास से हलाक हो रहा होता है, तो ये तो बिल्कुल जानदार हैं। और उसके अलावा दोस्तों सॉफ्ट फूड में भी थोड़ी तब्दीली करनी है, दाने में भी ज़रा तब्दीली करनी है। वो इंशाल्लाह मैं दाने के ऊपर, सॉफ्ट फूड के ऊपर थोड़े तफसील से वीडियो बना लूँगा। तो मैं चाहता हूँ ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो जाए, लेकिन आज की वीडियो का जो मकसद था ना वो यही था आपको बताना कि आपका शेड अगर कवर है, अभी भी कवर है, तो आप जल्दी करें और डेली थोड़ा थोड़ा जो है ना हटाना शुरू कर दें और दो से चार दिन, पाँच दिन के अंदर अंदर आपने अपने शेड को बिल्कुल ओपन कर देना है, क्योंकि अब मौसम बिल्कुल खुल गया है। और अगर आपने परिंदे मुख्तलिफ़ किस्म के रखे हुए हैं या ऐसे रखे हुए हैं जिनमें गर्मियों से ब्रीड, गर्मियों में जिनसे ब्रीड नहीं लेनी चाहिए, तो आप उनकी मटकियाँ बॉक्स वगैरह हटा दें और उनको फ्री फ्लाइट के लिए कॉलोनी के अंदर छोड़ दें। ठीक हो गया दोस्तों। नेक्स्ट वीडियोस के अंदर मैं आपके साथ ये बातें भी शेयर करूंगा। आपको पता है एक वीडियो के अंदर एक ही टॉपिक को कवर किया जा सकता है, ज़्यादा टॉपिक्स को कवर नहीं किया जा सकता। और फिर ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाए तो आप लोग फिर देखते भी नहीं हैं, छोड़ कर चले जाते हैं। मेरा भी नुकसान होता है, आपका भी नुकसान होता है, क्योंकि मैं अपने दोस्तों के लिए वीडियो इसलिए बनाता हूँ कि किसी का फ़ायदा हो जाता है। दोस्तों कोशिश क्या करें, मैं हर वीडियो के अंदर अपनी जो बातों का निचोड़ है ना वो एंड में ला कर देता हूँ, तो आप वीडियो को पूरा देखा करें, स्किप ना किया करें। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो एक अच्छा सा लाइक कर दे, प्यारा सा कमेंट कर दें। और अभी तक भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, यार क्या कर रहे हो, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहता हूँ। ठीक हो गया दोस्तों, अगर आपके जहन में कोई सवाल है या आप भी कोई बात मुझसे पूछना चाहते हैं ज़रूर पूछिएगा, इंशाल्लाह मैं आपका ज़रूर जवाब दूंगा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।